कम से कम हपते में एक बार सेक्स जरूर करना चाहिए डॉक्टरों की राय मानें, तो उनका मानना है कि जो लोग रेगुलर फिजिकल रिलेशन बनाते हैं यानि सेक्स करते हैं, वो ज़्यादा हेल्दी और हैपी रहते हैं तो आएए आज हम जानते हैं फिजिकल रिलेशन ना बना पाने से आने वाले दिनों में आपके स्वास्त पर उसका क्या-क्या असर पड़ता है वेलकम टू आवर चैनल लाइफ केर दोस्तों हमारे संदगी में कई बार ऐसे दौर आते हैं जहां इंसान फिजिकल रिलेशन बहुत कम बना पाते हैं जिसका असर आपके संदगी पर आपके स्वास्त पर बहुत गहरा पड़ता है जो इंसान अगर रेगुलर सेक्स नहीं कर पा रहे हैं जैसे कि पुरुष तो इनमें दीरे-दीरे नपन सकता आ जाती है वही औरतों में सेक्स के प्रती इंटरेस्ट कम हो जाता है ऐसा माना गया है कि सेक्स जो है हमारी संदगी से सीधा जुड़ा हुआ है उसका हमारी खुशी से बहुत गहरा रिलेशन है एरेक्टायल डिस्फंक्शन की बिमारी पुर्षों में ये बिमारी उनके उम्र के साथ साथ बढ़ने लगती है जिससे उनका सेक्स में इंटरेस्ट कम होने लगता है लेकिन अगर 25 के बाद ही ये बिमारी पाई जाए तो ये चिंता जनक बात है इसके लिए डॉक्टरों को दिखाना चाहिए लेकिन अगर वो रेगुलर सेक्स करते रहते हैं तो पुर्षों में इसके बिमारी की संग्या कम हो सकती है यानि वो स्वस्थ, नॉर्मन, हेल्दी, सेक्सी लाइफ लीट कर सकते हैं इम्यून सिस्ट्रम कमजोर होना रेगुलर फिजिकल रिलेशन बनाने से कुछ जरूरी हार्मोन्स डिश्चार्ज होते हैं जिससे व्यक्ति हेल्दी रहता है वहीं जहां पर रेगुलर सेक्स नहीं किया जाए तो इससे बॉड़ी का व्यक्ति का इम्यून सिस्ट्रम कमजोर हो जाता है जिससे बिमार पढ़ने का खतरा या इन्फेक्टेट होने का खतरा बढ़ जाता है डॉक्टरों का मानना है कि आप regular sex नहीं करते हैं यानि physical relation नहीं बनाते हैं तो sex hormone आपके शरीर में बनना तीरे तीरे कम हो जाता है और तीरे तीरे sex के प्रती आपकी इच्छा कम हो जाती है जो लोग regular physical relation बनाते हैं उनके दिमाग में एक तरह का happy hormones बनता है जिससे को खुश रहते हैं और उनका बाखी कामों में भी मन लगा रहता है डॉक्टरों का माना है कि जो लोग regular sex नहीं करते हैं उनमें तनाव और blood pressure जैसे बीमारियों का खत्रा बढ़ जाता है heart attack या stroke की आशंका जो लोग regular physical relation बनाते हैं उनमें heart attack की संभावना कम पाई जाती है जो regular physical relation नहीं बना पाते हैं इससे शरीर में एक तरह का sexual frustration पैदा होता है जिससे तनाव या फिर heart attack का खत्रा बढ़ जाता है research में पाया गया है कि जो लोग regular sex करते हैं उनमें अपने आप उनके गुपतांगों में fluidity बनी रहती है लेकिन यदि जो लोग कम sex करते हैं तो उनहें artificial lubricant की सोरग बढ़ती है दोस्तों तो आज आपने देखा sex के बारे में कोई ज़रूरी जानकारी आपको ये वीडियो कैसा लगा अपनी राय लिखना न भूले अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे subscribe करें और अपने मन में जो भी सवाल है शंका है हमें email करें हम आप से मिलते रहेंगे Thank you very much, stay well, stay healthy Thank you